दोस्तों, आज भी अमेरिका के अंदर भारतीय समय अनुसार शाम को छः बजे कुछ महत्वपूर्ण डेटा आ चुके हैं। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, पहला डेटा आया है हाउसिंग स्टार्ट्स का और ये डेटा है जून महीने के लिए। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 7.20 परसेंट पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में ये डेटा आया है माइनस एट परसेंट पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ये डेटा बहुत ही खराब है। दूसरा महत्वपूर्ण डेटा आया है बिल्डिंग परमिट्स का और ये भी जून महीने के लिए है। पिछली बार ये डेटा आया था 5.60 परसेंट पे, लेकिन एक्चुअल में अभी ये डेटा आया है माइनस थ्री पॉइंट सेवेंटी परसेंट पे, यानी कि पिछले डेटा से ये डेटा बहुत ही खराब है। यानी कि आज आए हुए दोनों डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव है, लेकिन उसके बाद भी आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर आज बहुत ही अच्छी तेज़ी बन रही है। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे डेटा इतना खराब आने के बावजूद भी डॉलर इंडेक्स के अंदर तेज़ी क्यों बन रही है। हमने आपको हमारे कल के वीडियो में भी दिखाया था, कल जो महत्वपूर्ण डेटा अमेरिका के अंदर आया था वो भी डॉलर इंडेक्स के लिए खराब था। उसके बावजूद भी डॉलर इंडेक्स के अंदर कोई भी बड़ी गिरावट नहीं आई थी। कल के वीडियो में हमने आपको एक क्लियरली बताया था कि डॉलर इंडेक्स के अंदर पहले ही एक बहुत ही बड़ी गिरावट आ चुकी है। तो ये खराब डेटा के बावजूद अगर कोई भी गिरावट नहीं आती है और यहाँ से अगर डॉलर इंडेक्स कंसोलिडेट करता है तो भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने आपको हमारे वीडियो से ये क्लियरली बताया है सौ पॉइंट अस्सी से एक सौ एक पॉइंट तीस डॉलर का लेवल डॉलर इंडेक्स के लिए अभी बहुत ही महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस बन चुका है। डॉलर इंडेक्स अगर यहाँ तक ऊपर आता भी है तो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। डॉलर इंडेक्स के लिए ये सिर्फ एक ब्रेकडाउन का रीटेस्ट होगा और फिर डॉलर इंडेक्स उसकी नई गिरावट की शुरुआत कर सकता है। हमने आपको हमारे वीडियो में ये क्लियरली दिखाया है, डॉलर इंडेक्स ने डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न से ब्रेकडाउन दिया है और ब्रेकडाउन का एरिया है सौ पॉइंट अस्सी से एक सौ एक पॉइंट तीस डॉलर का और हमने आपको डॉलर इंडेक्स का नीचे की तरफ का टारगेट दिया है 95.60 डॉलर का। तो ये बात को डेफिनेटली ध्यान में रखें। डॉलर इंडेक्स के अंदर आज जो बड़ी तेज़ी दिख रही है उसके बावजूद भी आप देख सकते हो सिल्वर के अंदर कोई भी बड़ी गिरावट नहीं है और इसका मुख्य कारण यही है कि डॉलर इंडेक्स ने ब्रेकडाउन दिया है। तो आज जो तेज़ी डॉलर इंडेक्स के अंदर बन रही है इसका आपको सिल्वर के ऊपर कोई भी बड़ा असर नहीं दिख रहा है।
24.20 डॉलर से 24.50 डॉलर का एरिया सिल्वर के लिए हमने आपको अच्छा सपोर्ट बताया है। सिल्वर जब तक ये सपोर्ट के ऊपर है, हमें नहीं लगता सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट आ सकती है। गोल्ड के बारे में हमने आपको क्लियरली बताया था 1935 डॉलर ये Breakout लेवल है। गोल्ड जब तक इसके ऊपर है, गोल्ड के अंदर तेज़ी 1980 डॉलर तक बढ़ सकती है। आपने देखा कल गोल्ड ने 1980 डॉलर को छू लिया है, यानी कि हमारा टारगेट हासिल हो चुका है। कल के वीडियो में हमने आपको ये क्लियरली बताया है, अगर गोल्ड 1980 के ऊपर टिकता है तो इंटरनेशनल मार्केट में तेज़ी 2010 डॉलर तक बढ़ सकती है। गोल्ड के लिए अभी इंटरनेशनल मार्केट में महत्वपूर्ण सपोर्ट है 1945 डॉलर का, और गोल्ड जब तक इसके ऊपर है, हमें लगता है गोल्ड 2010 डॉलर तक भी ऊपर जा सकता है। लेकिन दोस्तों आपको याद रखना होगा 1980 डॉलर के लेवल को, क्योंकि गोल्ड जब तक इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देता, गोल्ड के अंदर तेज़ी 2010 डॉलर तक नहीं बढ़ेगी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.